नमस्कार किसान साथियों, आज 26 26 सितंबर हम बैठे हैं आर वी एस चौबीस मेरा खेत है, एक जुलाई की इसकी बोनी है। तो हम आज बात कर रहे हैं आर आर ए बी रोग से संबंधित। हम देखेंगे तो आर वी एस चौबीस ये जो मेरी सोयाबीन है तो इसमें आर ए बी रोग नहीं आया है। आप देख सकते हैं इसको बिल्कुल पास से, स्थिति अच्छी बनी हुई है। आर ए बी रोग बिल्कुल भी इसमें नहीं आया है। एक जुलाई की इसकी बोनी है। आज 26 सितंबर है, छियासी दिन की आज ये हो गई है और आर ए बी रोग इसमें नहीं आया है। अब कुछ ही समय में ये पककर तैयार हो जाएगी। ये अच्छी ज़मीन है, थोड़ा सा ऊपरी हिस्सा यहाँ पर हमने सिंचाई कर दी थी, इसलिए हरापन बना हुआ है पूर्ण रूप से। और अगर बात करें तो नीचे अगर हम देखेंगे तो अब ये परिपक्वता की तरफ बढ़ रही है। जैसे यहाँ पर देखें तो ये कुछ कुछ पत्ते इसके पीले, तो ये बीमारी बीमारी अब नहीं है, ये अब परिपक्वता की तरफ बढ़ रही है धीरे से। और कुछ ही दिन में पूरा खेत हमारा पीला होके धीरे से सूखने लग जाएगा। आर ए बी रोग इसमें नहीं आया है मित्रों। आर ए बी रोग बहुत ही खतरनाक बीमारी होती है, तो हम अचानक से इसके लिए कोई दवाई वगैरह वैसे नहीं छींटे, पर आर ए बी रोग जो होता है वो बहुत ही खतरनाक है। हम देखें इसको अपने खेत में, इसकी पहचान क्या है। तो आर ए बी रोग जब हमारे खेत में आता है, अब यहाँ पे कोई पौधा वैसा नहीं, नहीं तो आपको दिखा था। आर ए बी रोग जब हमारे खेत में आता है तो पत्ते जो है बिल्कुल ऐसे गलने जैसे हो जाते हैं। हम देखेंगे तो जैसे गल चुका है, जैसे कागज़ पानी में रख दो और गल जाता है, तो इस तरह से पत्ते उसके सोयाबीन के हमारे गलने लग जाते हैं। तो इस तरह का कोई बीमारी अभी इसमें नहीं दिख रही है। उसका जो इलाज है, डेबुकोनाजोल हमको छींटना होता है। 625 एम एल प्रति हेक्टेयर डेबुकोनाजोल का स्प्रे दे दिया जाए तो जो आर ए बी रोग है पूर्ण रूप से सही हो सकता है। तो डेबुकोनाल जो, जो जोल जो है फंगिसाइड है, उसका हम 625 एम एल प्रति हेक्टेयर की दर से स्प्रे करें तो आर ए बी रोग पूर्ण रूप से नियंत्रित हो जाएगा। यदि मेरे खेत में एक दो पौधे दिख रहे हैं तब मुझे करने की ज़रूरत नहीं है, पर अगर ज़्यादा ही दिख रहे हैं तब हमें 625 एम एल डेबुकोनाजोल प्रति हेक्टेयर स्प्रे करना चाहिए, जिससे आर ए बी रोग क्या हो जाएगा, नियंत्रित हो जाएगा। इस सोयाबीन की अगर बात करें तो इस सोयाबीन में पैंसठ दिन की अवस्था में डेबुकोनाजोल का स्प्रे हमने कर दिया था, है ना। दो बार किया है डेबुकोनाजोल का स्प्रे, एक बार तीस दिन की अवस्था में, दूसरी बार पैंसठ दिन की अवस्था में। तो डेबुकोनाजोल का स्प्रे ऑलरेडी कर दिया था इसमें। क्यों? पिछली बार थोड़ा सा उमटने की समस्याएं दिखी थी, पर इस बार अगर हम देखें तो आर वी एस चौबीस जो सोयाबीन है ये अच्छी बनी हुई है और आर ए बी रोग इसके अंदर नहीं आया है। और मेरे यहाँ नीचे खेत में आर वी एस एम ग्यारह दस है, आर वी एस एम ग्यारह पैंतीस है और एन आर सी एक सौ अड़तीस भी है, उसके अंदर भी आर ए बी रोग फ़िलहाल नहीं आया है। हालाँकि इनमें मैंने पैंसठ दिनों पर आधी ज़मीन पर मेरी मैंने दे दिया था डेबुकोनाजोल फंगिसाइड और आधी जो सोयाबीन है उसके अंदर मैंने प्रायक्सर फंगिसाइड दे दिया था। तो मेरी सोयाबीन जो है आज छियासी दिन की स्थिति में भी हरी बनी हुई है और इसमें दाने जो है वो अब भर तो गए हैं, अब बड़े हो रहे हैं, दाने बिल्कुल बड़े हो रहे हैं, फलियाँ बिल्कुल लदी हुई है इसके अंदर। तो ये चीज़ें हैं। तो हम इस तरह से हमारी सोयाबीन का अगर ध्यान रखेंगे मित्रों तो निश्चित ही हमारी सोयाबीन हमार हमको अच्छा उत्पादन देगी। नहीं तो ये आर रोग है, ये पूरा का पूरा फसल को क्या कर देता है, ख़त्म कर देता है, बहुत ही ख़तरनाक रोग है। हालाँकि हमारे क्षेत्र में अभी इस तरह की कोई शिकायत नहीं है, पर यूट्यूब पर मैं वीडियो देख रहा था तो कुछ वेराइटीज़ के अंदर आर रोग की शिकायत देखी गई है। पर अब इसमें तो क्या है, देखिए इसमें मैंने फंगिसाइड ऑलरेडी डाल दिया था पैंसठ दिन की अवस्था में। मेरे यहाँ जो तीनों चारों वेराइटी उसके अंदर मैंने फंगिसाइड डाल दिया था, तो ऐसी कोई समस्या दिख नहीं रही है। फलियाँ बिल्कुल तेज़ी से आकार ले रही है, दाने भर रहे हैं और और अच्छी होती मित्रों, समय पर पानी हो जाता। तीन दाने की इसमें फलियाँ हैं, तीन तीन दाने की फलियाँ हैं, दो तीन दो तीन दाने की फलियाँ हैं, फलियाँ ऊपर से नीचे तक लगती है। बहुत अच्छी वैरायटी है ये आर वी एस एम चौबीस और आर ए बी रोग इसके अंदर नहीं हो, हो होता है फ़िलहाल इस वर्ष 2023 में तो नहीं ही दिख रहा है, तो हम इसका चयन कर सकते हैं। ये आपको प्लॉट कैसा लगा, मेरा सुझाव कैसा लगा, अगर सुझाव अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर ज़रूर आप शेयर करें मित्रों, चैनल को आप सब्सक्राइब करें, आपका इस किसान को प्यार मिले और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए धन्यवाद।